किसान साथियों नमस्कार। हम अपने गाय भैंस के बच्चों को कैसे तैयार कर सकते हैं, कैसे उनका वजन बढ़ा सकते हैं, कैसे उनको मोटा कर सकते हैं ताकि वो जल्दी बड़ी हो जाए और माँ बनने लायक हो जाए और हम उनसे ज़्यादा से ज़्यादा दूध प्राप्त कर सकें और उसका उपयोग कर सकें। तो हम ऐसा क्या करें कि जिससे हमारे काफ जो छोटे बच्चे हैं गाय भैंस के वो जल्दी से जल्दी बड़े हो जाएं और वो जल्दी से जल्दी माँ बने और हमें दूध दें। तो किसान साथियों, आप देख रहे हैं MD agro kisan. तो आपने देखा होगा कि जो बहुत सी बार गायें तीन तीन साल बाद भी वो गर्भ धारण नहीं कर पाती हैं। बहुत सी बार वो पाँच साल की हो जाती है, तीन साल की हो जाती है और किसान परेशान रहते हैं। और अधिकतर जो डेयरी फार्म है या पशुपालन में अधिकतर किसानों के घाटा या नुकसान होने का सबसे बड़ा कारण यही है कि वो समय पे प्रॉपर गर्भधारण नहीं कर पाती है। तो इसका मुख्य कारण क्या है? इसका मुख्य कारण है कि जो हमारे काफ है उनकी सही भाल, सही ढंग से देखभाल नहीं होना। तो हम ऐसा क्या करें? तो किसान साथियों, हमारे जो छोटे काफ होते हैं, जो बच्चे होते हैं, आप देखिए कि हमारे जो छोटे काफ है उनको आप प्रॉपर तीन महीने तक माँ का दूध पिलाएं और माँ का दूध इतना पिलाएं कि वो उनकी भूख मिट जानी चाहिए। अधिकतर किसान भाई क्या करते हैं कि अपने पशु का ज़्यादातर दूध दूध जो है वो दूध लेते हैं और जो थोड़ा बहुत बचता है वो वो अपने काफ या बछड़ों के लिए रख लेते हैं। तो उनसे उनकी भूख नहीं मिट पाती है और उस स्थिति में जो छोटे काफ है जो वो क्या करते हैं कि उनकी भूख नहीं मरती है तो फिर वो सूखा चारा और हरा चारा या कुछ भी जो अनाज संबंधी फीड है वो खाने लगते हैं और और कहीं ना कहीं उनका जो विकास होना चाहिए वो आ, कम होता है और उससे छोटे रह जाते हैं और जो उनका जो प्रॉपर विकास होना चाहिए वो कहीं ना कहीं कुपोषण में बदल जाता है। तो किसान साथियों, इसके लिए हमें सबसे ज़रूरी चीज़ है कि आप अपने जो बछड़े हैं उनको तीन महीने तक माँ का भरपूर दूध दें। उनसे क्या होगा कि उनकी जो नींव वो शुरू से मजबूत हो जाएंगे, उनकी नींव मजबूत हो जाएगी। तो जो वो जो बछड़ा जहाँ तक जाएगा, जहाँ तक वो जो गाय रहेगी वो इतनी मजबूत रहेगी कि उसे आगे कभी भी कमज़ोरी महसूस नहीं होगी। तो उनकी नींव को मजबूत करने के लिए आपको शुरू में तीन महीने उनको भरपूर दूध देना है ताकि उसकी भूख मिट सके। अगर आपने देखा होगा कि बहुत सी बार जो गायें हैं, अगर आप उनका प्रॉपर पोषण करते हैं तो मात्र आप 18 महीने में गाय को गर्भधारण करा सकते हैं। मात्र 18 महीने, यानी कि आप डेढ़ साल में गाय को गाभिन करा सकते हैं अगर आप उसका प्रॉपर ध्यान रखें, उसको भरपूर पोषण दें तो। तो पहला कार्य आपको ये करना है कि अपने बछड़ों को भरपूर माँ का दूध देना है ताकि उनका भरपूर विकास हो सके। और उसके बाद किसान साथियों, आपको दूसरा कार्य करना है कि जैसे आपका बछड़ा दो ढाई या तीन महीने का हो जाए उसके बाद आप उसको फीड दे सकते हैं। तो फीड में हमें क्या देना चाहिए ताकि उनका विकास और जल्दी हो सके? तो फीड में मैं आपको तीन चीज़ें बताऊंगा। तो फीड में आप सबसे पहले लीजिए सरसों का तेल।
सरसों का जो तेल आता है मस्टर्ड ऑयल, वो लीजिए आप पचास ग्राम। उसके साथ में आप मिलाइए, खल मिला सकते हैं। 200 से 250 ग्राम आप खल लीजिए, जो बहुत सी खलियाँ आती है आप 200 से ढाई से ढाई सौ ग्राम खल, उसमें थोड़ा सा नमक, उसमें 10 से 15 ग्राम नमक और उसमें थोड़ा सा चोकर मिला दीजिए। जो गेहूँ वगैरह का जो चोकर आता है थोड़ी बहुत मात्रा में मिलाए, ज़्यादा नहीं मिलाए, खूब से खूब पचास ग्राम। इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लें और प्रॉपर अपने बछड़ों को, जो छोटे काफ है, उनको दें। आप देखेंगे तीन महीने बाद अगर ये आप लगातार उनको ये डोज देते हैं, अगर तीन महीने और आपने, जैसे कि आपने माँ का जो दूध बच्चे ने धाया है तीन महीने तक, और तीन महीने तक आपने लगातार ये फेड दी दी, तो क्या होगा उससे कि जो जैसे ही बछड़ा छः महीने तक होगा तो आप देखेंगे कि जो बछड़ा है वो आपका छः महीने का बछड़ा आपको एक साल का लगेगा। एक साल का क्यों लगेगा? क्योंकि उसका शारीरिक विकास इतना ज़बरदस्त होगा कि आप खुद आश्चर्य में पड़ जाएंगे कि इसका विकास ऐसे इतना जल्दी कैसे हो सकता है, क्योंकि उसकी नींव मजबूत हो जा, हो जाएगी तो वो आगे कभी कमज़ोरी महसूस नहीं करेगा और वो प्रॉपर जल्दी तैयार हो जाएगा, जल्दी माँ बनने लायक उसमें जो सारे उसमें जो चाहिए उसको एलिमेंट्स वो सभी उस, इस फीड से मिलते रहेंगे। तो ये दोनों कार्य आपको करना है। पहला कि आपको उसको भरपूर माँ का दूध देना है। ऐसा नहीं कि आप दूध दूह लें और उसको जो बचा कुचा उसको पिला दें, तो उसके बाद जो वो दूसरी सूखी घास और हरी घास की तरफ भागेगा और उससे उसका पेट नहीं भरेगा और और कहीं ना कहीं वो जो उसका पोषण है उसमें कहीं ना कहीं वो पीछे रह जाएगा और उसका शारीरिक विकास निश्चित तौर से कहीं ना कहीं मंद पड़ जाएगा और उससे कहीं ना कहीं हमें ही नुकसान है। तो पहला कार्य आपको करना है, गाय का जो दूध है उसको भरपूर पिलाएं। भैंस का भी दूध है तो भैंस के बच्चे को भी भरपूर दूध पिलाएं। उसके बाद आप तीन महीने बाद उसको भरपूर ये जो फीड दें, मैंने बताई ये जो तीन चीज़ें आप दें, आपके जो काफ है बहुत ही मजबूत, बहुत ही शानदार और बहुत ही अच्छे बनेंगे। इसके अलावा आप मात्र अट्ठारह महीने गाय के बच्चे को आप अट्ठारह महीने में गाभिन करा सकते हैं अगर आप अच्छा पोषण दें, और भैंस के बच्चे को आप चौबीस महीने में, यानी कि मात्र आप दो साल में उसको गाभिन ठहरा सकते हैं और उनसे भरपूर लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो किसान साथियों, ये थी आज की जानकारी। अगर जानकारी अच्छी लगे तो एक लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो एक सब्सक्राइब ज़रूर करें।